नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका tricky Himachal YouTube channel पे। आज हमारी डेली जीके की एट्थ क्लास है। इस वीडियो में आपको more than 15 question Himachal Pradesh India static GK के करवाए जाएँगे। सारे के सारे क्वेश्चन आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट कैटेगरी में हैं। डेली हमारी शाम छः बजे हिमाचल इंडिया स्टैटिक जीके की वीडियो आती है, तो उसको आप लाइक करें और शेयर करें। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन दबाना ना भूलें। तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। आज की वीडियो का हमारा पहला क्वेश्चन है, कौन सी नदी हिमाचल प्रदेश के सिरमौर ज़िले को दो बराबर भागों में बांटती है? तो हिमाचल की ऐसी कौन सी नदी है जो डिस्ट्रिक्ट सिरमौर को लगभग दो भागों में बांटती है? तो उसका नाम है गिरी नदी। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आज की इस वीडियो में जितने भी हमारे क्वेश्चन हैं सारे के सारे क्वेश्चन एलाइड सर्विस 2016 के एग्ज़ाम से लिए गए हैं। तो आज की वीडियो आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, हिमाचल प्रदेश के किस क्षेत्र में वर्ष भर में सबसे कम वर्षा होती है? तो हिमाचल प्रदेश का ऐसा कौन सा स्थान है जहाँ पे सबसे कम वर्षा होती है? तो उसका नाम है स्पीति। यहाँ पे हमसे स्थान पूछा है तो आएगा स्पीति, लेकिन अगर हमसे यहाँ पे जिला पूछा होता कि किस ज़िले में सबसे कम वर्षा होती है तो वहाँ पे आना था लाहौल स्पीति। बात करते हैं कि सबसे ज़्यादा वर्षा वाला क्षेत्र कौन सा है, तो वो है हमारा धर्मशाला और ये पड़ता है जिला कांगड़ा में। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लामा डल झील हिमाचल प्रदेश के किस ज़िले में स्थित है? तो आज की इस वीडियो का सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और थोड़ा कंफ्यूजिंग क्वेश्चन है। लामा डल झील जो है वो पड़ती है हमारी चंबा डिस्ट्रिक्ट में। दो हमारे पास झीलें हैं, एक है डल झील और एक है लामा डल झील। तो डल झील जो है ये है हमारी धर्मशाला में, जिला कांगड़ा में, और लामा डल झील जो है ये पड़ती है जिला चंबा में। तो आपने ध्यान रखना है कि लामा डल झील में हमारा ऑप्शन जो है वो चंबा सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्थानीय लोग हिमाचल प्रदेश की किस नदी को दुख का दरिया कहते हैं? तो हिमाचल की किस नदी को दुख का दरिया कहा जाता है या फिर हिमाचल का शोक कहा जाता है? तो ये है हमारी स्वान नदी। तो स्वान नदी को जो है वो हिमाचल का शोक कहा जाता है, मतलब कि दुख की दरिया इसको कहा जाता है, जो कि काफ़ी दुख देती है। और स्वान नदी की बात करते हैं तो ये ऊना ज़िले से बहती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुल्लू घाटी के मणिकरण को किस देवता से जोड़ा जाता है?
तो कुल्लू घाटी के मणिकरण को जो है वो भगवान शिव से साथ जोड़ा जाता है। काफ़ी important question है ये। और हिमालय पर्वत को भी भगवान शिव से ही जोड़ा जाता है, जिसको कि बोला जाता है भगवान की जटाएं, शिव की जटाएं। काफ़ी important question है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, सतधारा जलप्रपात हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो सतधारा जलप्रपात जो है वो हिमाचल के डिस्ट्रिक्ट चंबा में स्थित है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन। आपको कमेंट में बताना है कि हुंडरू जलप्रपात जो है वो भारत का सबसे बड़ा जलप्रपात है या फिर एशिया का सबसे बड़ा जलप्रपात है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, रोरिक आर्ट गैलरी हिमाचल प्रदेश के किस स्थान पर स्थित है? तो रोरिक आर्ट गैलरी जो है वो काफ़ी फेमस है और ये स्थित है कुल्लू में, और कुल्लू के है ये नग्गर में। तो कुल्लू के नग्गर स्थान पे जो है ये रोरिक आर्ट गैलरी स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उन्नीस सौ सतानवे में शिमला जिले का कौन सा गांव आंध्रा नदी में बह गया था? तो पहली बात तो ये आती है कि शिमला जिले में कौन सी नदी बहती है, तो ये है हमारी आंध्रा नदी। और उन्नीस सौ सतानवे में यहाँ पे बाढ़ आई थी और इससे जो है वो चिड़ गांव पूरी तरह बह गया था। उन्नीस सौ सतानवे से एक इम्पोर्टेंट फैक्ट और है जो कि मैंने आपको अपनी वीडियो में बताया है, उन्नीस सौ सतानवे में ही जो है वो दिव्य हिमाचल न्यूज़पेपर की शुरुआत हुई थी और इसका जो हेड ऑफिस है वो है जिला कांगड़ा के मटोर स्थान में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश में कौन सा त्यौहार मुख्यतः गद्दी जनजाति द्वारा मनाया जाता है? तो काफ़ी फेमस त्यौहार है ये और इसका नाम है नवाला। तो नवाला जो है वो हिमाचल प्रदेश के गद्दी जनजाति द्वारा मनाया जाता है। बात करते हैं कि सबसे ज़्यादा गद्दी जनजाति के लोग कहाँ पर पाए जाते हैं, तो वो है हमारा डिस्ट्रिक्ट चंबा। तो चंबा में जो है वो सबसे ज़्यादा गद्दी समुदाय के लोग पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरि राय मंदिर चंबा जिला के किस इलाके में है? तो हरि राय मंदिर जो है ये पड़ता है जिला चंबा में और ये चंबा के है चौगान क्षेत्र में। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और चौगान आपको पता ही होगा एक ग्राउंड है जो कि अपनी सुंदरता के लिए पूरे हिमाचल में काफ़ी प्रसिद्ध है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1615 ईस्वी के आसपास कांगड़ा आने वाला पहला यूरोपियन कौन था? तो 1615 के आसपास कांगड़ा में पहला यूरोपियन आया था, तो उसका नाम था थॉमस कोरियत। काफ़ी important question है और आज की इस वीडियो के सारे के सारे क्वेश्चन आपके एलाइड सर्विस 2016 के exam से लिए गए हैं, इसी के प्रश्न पत्र से ये लिए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आज़ाद हिंद फौज की प्रेरणात्मक गीत कदम बढ़ाए जा के रचयिता कौन हैं?
तो आज़ाद हिंद फौज में एक गीत गाया था, कदम कदम बढ़ाए जा। तो इसके रचयिता कौन हैं? तो इनके रचयिता हैं राम सिंह ठाकुर। काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इनका नाम काफ़ी फेमस है और इन्होंने काफ़ी सारे ऐसे गीत जो हैं वो भारत के लिए बनाए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कांगड़ा के किस क्षेत्र ने राणा ने पानी का मार्ग खोलने के लिए अपनी बहू की बलि दी थी? तो काफ़ी यूनिक क्वेश्चन है और सबसे अलग क्वेश्चन है। कांगड़ा के ऐसे कौन सा क्षेत्र था जहाँ के राजा ने, जिनका कि नाम था राणा, तो उन्होंने पानी का मार्ग खोलने के लिए अपनी बहू की बहू की बलि दे दी थी, मतलब कि उनको मार दिया था। तो उस क्षेत्र का नाम था चंडी गांव। तो चंडी गांव जो है वो कांगड़ा ज़िले में पड़ता है और काफ़ी यूनिक क्वेश्चन है और एग्ज़ाम में आने के चांसेस ज़्यादा हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, त्रिउंड हिमाचल के किस ज़िले में है? काफ़ी important question है और काफ़ी ईजी भी। तो त्रिउंड जो है वो हिमाचल के ज़िला कांगड़ा में पड़ता है, लेकिन अगर आपको क्वेश्चन आता है कि त्रिउंड हिमाचल के किस स्थान में है, तब आपका आंसर आएगा धर्मशाला। त्रिउंड जो है वो अपनी सुंदरता के लिए काफ़ी फेमस है और यहाँ पे पूरे भारतवर्ष से जो हैं वो पर्यटक घूमने आते हैं और लगभग यहाँ पे महीनों भर जो है वो बर्फ़ पड़ी ही रहती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश की दूसरी हेरिटेज साइट कौन सी है? तो आज की इस वीडियो का सबसे important question है ये और आपको पता होना चाहिए हिमाचल प्रदेश की दूसरी हेरिटेज साइट कौन सी बनी थी। तो हिमाचल में ऐसी बड़ी कम साइट हैं जिनको कि वर्ल्ड हेरिटेज साइट यूनेस्को ने घोषित किया है। तो दूसरी जो बनी थी उसका नाम है the great Himalayan national park, जो कि हिमाचल प्रदेश का सबसे बड़ा नेशनल पार्क है और कुल्लू डिस्ट्रिक्ट में स्थित है। आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि हिमाचल प्रदेश की पहली वर्ल्ड हेरिटेज साइट कौन सी घोषित हुई थी और आपको उसका ईयर भी लिख के बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, हिमाचल प्रदेश में हवाई खेलों का छात्रावास कहाँ स्थित है? तो हवाई खेलों का जो छात्रावास है वो स्थित है हमारा बीड़ बिलिंग में। तो बीड़ बिलिंग काफ़ी फेमस है और बीड़ बिलिंग में जो है वो हैक ग्लाइडिंग की जाती है, जहाँ विश्व भर से काफ़ी सारे जो लोग हैं वो उसमें हिस्सा लेते हैं। लास्ट क्वेश्चन है आज की इस वीडियो का, किस मुख्यमंत्री के समय पालमपुर कृषि विश्वविद्यालय खुला था? तो पालमपुर कृषि विश्वविद्यालय से काफ़ी सारे बड़े इंपॉर्टेंट फैक्ट बनते हैं, तो मैं आपको वो वन बाय वन आपको बता देता हूँ। सबसे पहला आपका इंपॉर्टेंट फैक्ट है कि पालमपुर कृषि महाविद्यालय कब बना था। मैंने विश्वविद्यालय की बात नहीं की है, मैंने की है बात महाविद्यालय की, मतलब कि कॉलेज। तो 1966 में जो है ये कॉलेज बनाया गया था और 1978 में जो है इसे विश्वविद्यालय घोषित किया गया था।
जब ये कॉलेज के रूप में था, मतलब कि 1966 में, तब हिमाचल के मुख्यमंत्री थे डॉक्टर यशवंत सिंह परमार। और 1978 में इसको विश्वविद्यालय घोषित किया गया, तब वहाँ, तब हिमाचल के मुख्यमंत्री थे शांता कुमार। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्ट है। तो अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।